बहुत सी गाड़ियों का रिव्यू कर लिया, पर आज जिस चीज़ का रिव्यू करने जा रहा हूँ वो सबसे विंटेज है। विंटेज क्या बहुत ज़्यादा विंटेज है, क्योंकि ये आप देख सकते हैं स्टीम Engine है, सामने से स्टीम निकलने का और Engine ज्वाइंट करने का है फ्रंट में से। और यार ये तो 2000 जनरेशन वाली ने किसी ने नहीं, मैंने खुद ने भी इसको चलते हुए नहीं देखा। ये तो मुझे उज्जैन में पड़ा हुआ दिख गया, इसलिए मैं खुद देख रहा हूँ। स्टेशन के बाद चित्तौड़ में भी और बहुत सी जगह इसको विंटेज की तरह बाहर स्टेशन के बाहर लगा रखा है। तो भाई सबसे पहले सब्सक्राइब कर दो यार, सब्सक्राइब में आपका कुछ नहीं जाता, बहुत मेहनत लगती है भाई वीडियो बनाने में, और आपके एक सब्सक्राइब से यार भाई को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और वीडियो चालू करते हैं। मेरे को देख के बड़ी खुशी हुई यार, आज भी ये वैसी की वैसी, मतलब इसके अंदर कुछ भी ख़राब नहीं हुआ, क्योंकि इसका लोहा इतना मजबूत है। आप देख सकते हैं ये डब्बे ज्वाइंट करने का और ये पीछे सिग्नल का, यहाँ से भी स्टीम निकलने का है। तो आप देख सकते हो कि ये जो पाइपलाइन है वो सारी ब्रेकिंग की है, जो स्टीम जाती है जिससे ब्रेक लगते हैं। अंदर चल के बताते हैं कैसी है, बाहर से एक और लुकिंग देख लो आप यार, कलर इतना शानदार कर रखा है जो भी मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है। और इतना पुराना Engine होने के बाद भी इसका लोहा बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ। तो आप देख सकते हैं इतनी मजबूती है अभी तक इसमें। तो ये सिंपल सा स्टीम से काम करता है। इसके अंदर है ना पूरा टैंक के अंदर पानी होता है, और पानी को उबालने के बाद जो भाप निकलती है उससे ये चलता भी है, उससे ब्रेक भी लगते हैं। आप ऊपर देख सकते हैं, ऊपर उस लाइट, पहले लाइट नहीं हुआ करती थी तो एक दिया लगाया जाता था बहुत बड़ा, जिससे ही उजाले से Train चलानी पड़ती थी। ये ऊपर स्टीम निकलने का है, ऊपर आप देख सकते हैं गोल वाला, और यहाँ पर स्टीम एक्टिव होती थी और फिर नीचे पाइपलाइन के थ्रू आती जो कि ये पाइप आप देख सकते हो। एक, एक बार आप अपन अंदर चल के भी देख लेते हैं अंदर से क्या हालत हो रही। अंदर से मेरे को वेल डन कंडीशन लगी है। मेरे को इतना नॉलेज नहीं था, पर मैंने मेरे फादर से पूछा, उन्होंने बताया उन वो कि रेलवे में थे। यहाँ पर कोयला होता है और नीचे वाटर होता है, पानी खत्म होती है वापस स्टीम में डालना पड़ता है। यहाँ थोड़ा स्टोरेज मिल जाता है टूल वूल्स का, क्योंकि पहले ख़राब हो जाता था तो रिपेयर करना बड़ी दिक्कत होती थी। ये वॉल मिल जाते हैं पीछे प्रेशर पहुंचाने के लिए, और फ्रंट में आपको दिखा देखता हूँ क्या क्या मिलता है। ऊपर एक और आपको देखने का मिल जाता है, ये दो देखने के, और साइड से भी आप बैठ के देख सकते हो कि जो चलाने वाला है वो, और एक लोको पायलट और एक है ना फायरमैन होता था जो कोयला फेंकता था। इसके अंदर आप देख सकते हो वॉल दे रखे हैं जो कि पीछे और फ्रंट में प्रेशर पहुंचाने के लिए और चारों तरफ, और ये है ना रिवर्स और फ्रंट में लेने के लिए इधर कर रखा है तो ये फ्रंट में जाएगा, बैक से उल्टा कर दोगे तो है ना ये रिवर्स चला जाएगा। ये देख सकते हैं सारे वॉल, और ये घुमाने स्पीड ही के हैं, मतलब कितनी स्पीड आपको देनी है Engine को या कितनी स्लो करनी है। यहाँ से आपको कोयला डालना पड़ता था, कोयला यहाँ से डालने के बाद नीचे मतलब यहाँ पर कुछ लोग बाटिया सेकते थे, जो कि आप मान सकते हो कि बिहार में लिट्टी चोखा भी कहते हैं, उधर लिट्टी चोखा सेकते थे यहाँ, क्योंकि खाना बनाने का ये हो जाता। यहाँ वाला ये वाला आपके है ना हॉर्न बजाने का ऊपर, और एक ये ब्रेक का भी काम करता था। और हॉर्न के लिए शायद रस्सी हुआ करती थी, रस्सी को खींचने तो नहीं, ये ये ब्रेक का वो हॉर्न का, ये सारे प्रेशर रिलीज़ करने के होते थे। तो प्रेशर रिलीज़ मतलब कि फ्रंट में करना है कि बैक में करना है, प्रेशर से ही ब्रेक लगता था रेल के अंदर ना, और किसी से नहीं लगता था। ये कि कोई हुड लटकाने का है, और ये भी कोई है ना प्रेशर का ही है सारे पाइप इसके अंदर। तो इसका लोहा इतना मजबूत है, अभी तक रेडी है, वैसा का वैसा है, और बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ। ये देख सकते हो पचास से सौ साल पुराना है ये ऊपर, तो भी इसका लोहा इतना मजबूत है। तो आप देख सकते हो ये भी वॉल है पीछे प्रेशर का, और ये भी थोड़े प्रेशर के वॉल है।
मतलब वॉल इतने सारे हैं कि मतलब फर्स्ट टाइम को देखेगा वो कंफ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि इसको चलाना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है आज के Engine से मान लो बहुत ज़्यादा। और देख सकते हैं ऐसे बैठ के लुकिंग से देखा जाता था दोनों साइड, ये देख सकते हो ऐसे बैठ के तो बहुत शानदार व्यू आता था। पर इसके अंदर एक ही प्रॉब्लम थी, मतलब गर्मियों में इतनी ज़्यादा हीट आती थी जिसमें 40 से 50 डिग्री टेम्परेचर चला जाता था और सर्वाइव करना मतलब बहुत मुश्किल होता था। लोग पानी के मतलब खुद के शरीर पे पानी डाल डाल के बैठे रहते थे क्योंकि इतनी गर्मी हो जाती थी, क्योंकि कोयला जलता था और उसकी भाप आती थी। आप जानते हो कोयला कितना गर्मी करता है। सामने से ये दोनों दोनों साइड देखने के हैं। ये सिंपल सा ब्रेक का है और ये देख सकते हैं ये और वॉल है, ये भी एक और वॉल है ब्रेकिंग का। तो इस प्रेशर पिछले टायरों में जाता था और जिन जिन जितने डब्बे होते थे सभी में प्रेशर पहुंचा के सभी के अंदर ब्रेक लगता था। और नीचे आपको चलने वाला सिस्टम बता दूँ, यहाँ से कोयले गिराते थे, जो भी जल जाते पूरे ख़त्म हो जाते वो यहाँ नीचे प्लेटफॉर्म नीचे मतलब ज़मीन पे गिरा देते थे, ठीक है ना। और आप देख सकते हैं मतलब अभी भी ये इसकी वजह से ये चलता था। ये मान लो एक पिस्टन की तरह है, ये घूमेगा तो टायर भी घूमेंगे, ऐसे ही वर्क करता था। और पीछे से देख सकते हो ये टायर भी कितने मजबूत है यार, मेरे को यकीन नहीं हो रहा है कि 100 साल या 150 साल बाद भी ये ख़राब नहीं होते हैं, इतना मजबूत लोहा है इसका। और आप देख सकते हैं आपकी अभी गद्दर मूवी आ रही, गद्दर मूवी के अंदर भी दिखाया गया था जिसके अंदर स्टीम Engine दौड़ा रहे थे पाकिस्तान से भारत के बीच में, तो वही सीन है। मगर गद्दर टू में होगा या नहीं होगा मुझे भी नहीं पता। तुम बताओ यार तुम्हें कैसा लग रहा है ये लुकिंग। वो कलर इतना ब्यूटीफुल कर रखा है जिसके अंदर 3 से 4 कलर कर रखे हैं। वो कलर में तो क्या कहना है यार, मतलब एकदम ब्यूटीफुल। अब तुम्हें बता देता हूँ ये ऊपर स्टीम का है पूरा सेटअप, तो देख सकते हो ऊपर भाप निकलती है और ये हॉर्न का है, यहाँ ये हॉर्न का है, ठीक है ना। और बीच में इसमें से स्टीम एक मतलब एक्टिव होती थी और आगे से यहाँ से भी निकलती थी, चेक करते थे लीच करके। और यहाँ लगती थी हेडलाइट, जो कि एक दिया जला के हेडलाइट यूज़ करते थे।
सबसे पहले तो THANKS FOR WATCHING, और है ना चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यार तुम्हारे एक सब्सक्राइब से तुम्हारे भाई को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, क्योंकि यार एक सब्सक्राइब से बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है और ऐसी वीडियो बनाने का। और अगर वीडियो में कुछ कमी हो तो फटाफट से comment कर दो, क्योंकि है ना तुम comment करोगे तभी मुझे मेरी गलती पता चलेगी और वो अगली वीडियो में मैं उसको सॉल्व कर दूंगा। और है ना फ्री की चीज़ें कर दो, पहले सब्सक्राइब कर दो यार, वीडियो को लाइक करो और है ना फटाफट से यार ऐसी वीडियो को फैलाते रहो तुम तुम्हारे भाइयों के बीच में, और ऐसे मैं तुम्हारे लिए वीडियो लाता रहूँगा। तो THANKS FOR WATCHING, okay bye, और keep supporting, keep loving, okay.